नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। आज CBI ने Manish Sisodia को तलब किया था कि आज वो पेश हों और अपने जवाबों को दें। जो शराब घोटाले में उनके ऊपर कई गंभीर आरोप लगे थे, उस पर आज जवाबदेही Manish Sisodia को CBI को तय करनी थी। लेकिन Manish Sisodia ने कहीं ना कहीं डर से उन्होंने ये कहा कि मुझे बजट सत्र तक का समय दे दो और हवाला ये दिया कि मुझे दिल्ली की जनता का हवाला देते हुए कहते हैं कि कहीं ना कहीं बजट सत्र को मुझे महीने के अंतिम दिनों पे केंद्र सरकार को सौंपना है दिल्ली का बजट, तो मुझे समय चाहिए, मुझे बजट पेश करने हैं। अब आपको बताते हैं कि बजट पेश करने के लेकर लगातार कहा जा रहा है विपक्षियों की तरफ से, यानी कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की तरफ से, कि कहीं ना कहीं ये बहाना बनाया जा रहा है, जहां पर उन्हें दिल्ली की जनता की आज चिंता हो गई। उन्होंने कहा था कि दिल्ली की जनता का नुकसान होगा अगर मैं बजट पेश नहीं करूंगा टाइम पर, तो, तो इसलिए मुझे समय चाहिए 27 फरवरी तक का। अब आपको बता दें, अलका लांबा कांग्रेस की नेता ने चुटकी ली है, तंज कसा है भ्रष्टाचार पार्टी को किस तरीके से उन्होंने लिखा है, आपको मैं पढ़कर सुनाती हूं। आपको बताती हूं कि उन्होंने लिखा है अलका लांबा, जहां पर अलका लांबा ने ट्वीट करके लिखा है कि आपके कट्टर भ्रष्ट ठग बेईमानों का एक मंत्री पिछले 9 महीनों से जेल में मसाज करा रहा है। मतलब कि आप किसकी बात चल रही है, Satyendar Jain की बात चल रही है, जो जेल के अंदर से उनकी 2 वीडियोस लीक हुई थी, जहां पर एक बार वो फल खाते देखे गए थे, एक बार वो मसाज कराते देखे गए थे। उसी को लेकर अलका लांबा ने ट्वीट कर चुटकी ली है। aam aadmi party को कहीं ना कहीं बताया है कि किस तरीके से भ्रष्टाचार और ठग की ये पार्टी है। लिखा है कि जो जेल में मालिश करवा रहा है, अब लगता है दूसरा भी तैयार है। यहां पर दूसरा यानी कि Manish Sisodia की बात चल रही है दर्शकों। और आगे लिखती हैं, शिक्षा के पीछे शराब का धंधा कर रहे थे ये लोग, यानी aam aadmi party शिक्षा के पीछे शराब का धंधा करती थी और काले धन को सफेद aam aadmi party ने किया। सोशल मीडिया पर और भी लोगों ने, आपको बता दें, Manish Sisodia पर टिप्पणी की है, जहां पर लगातार Manish Sisodia आज घेर में आ चुके हैं।
कल arvind kejriwal जी ने कहा था कि श्रीमान Manish Sisodia जी पूरा सहयोग करेंगे और आज ही वो सहयोग से बचकर भाग रहे हैं। उन्होंने दिल्ली के बजट का बहाना लिया। तो मैं कहना चाहता हूं कि arvind kejriwal जी जो आईआरएस ऑफिसर रह चुके हैं, IT के पढ़े हुए हैं, जो Manish Sisodia से लाख दर्जे पढ़े लिखे इंसान हैं, जिनके पास 8 साल से कोई भी डिपार्टमेंट नहीं है, क्या वो 10 दिन के लिए दिल्ली का बजट क्या उसको संभाल नहीं सकते हैं? और ये केवल एक बहाना है, ये जांच से बचने का एक उनको डर है, क्योंकि उनको मालूम है कि उन्होंने पाप किया है, दिल्ली का रेवेन्यू घटा है जो अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम है। और जितने भी अभी तक जो इस मामले में गिरफ्तारियां हुई हैं वो सबकी जो इशारा है वो केवल Manish Sisodia, arvind kejriwal के ऊपर ही जाता है। आज Manish Sisodia को इसलिए बुलाया गया क्योंकि arvind kejriwal के पास में कोई भी विभाग ही नहीं है। देश में जितने भी मुख्यमंत्री हैं उनके पास में कोई ना कोई विभाग रहते हैं। अगर arvind kejriwal के पास भी कोई विभाग होता तो आज वो Manish Sisodia को नहीं बुलाती CBI, वो arvind kejriwal को बुलाती। arvind kejriwal ने इसी दिन से बचने के लिए अपने पास कोई विभाग नहीं रखा और अपने सारे मंत्रियों को उसने सारे विभाग बांट दिए। तो मैं आज के दिन को, आज जो अपना Manish Sisodia ने ये कहा कि मैं नहीं जाना चाहता, ये केवल उनकी गिरफ्तारी का डर है, उनके पाप का डर है जो उनको सताया जा रहा है। कि उनको ये पता है कि उन्होंने घोटाला किया है, पाप किया है, और जितने भी सबूत अभी तक CBI ने, सारी जांच एजेंसी ने इकट्ठे किए हैं, वो इशारा करते हैं कि जो इस पूरे घोटाले का मुखिया है, जो मास्टरमाइंड है, वो arvind kejriwal और Manish Sisodia हैं। जैसे मैंने कहा, क्योंकि arvind kejriwal के पास में विभाग नहीं है, मगर वो मुख्यमंत्री हैं तो उस अपनी जिम्मेदारी से भी नहीं भाग सकते हैं। तो Manish Sisodia को मालूम है कि उन्होंने गिरफ्तार होना है और वो ये बजट का केवल बहाना है। बजट में वो दिल्ली के वित्त मंत्री हैं, मगर उनके ऊपर जो मुख्यमंत्री हैं वो उनसे ज़्यादा पढ़े लिखे इंसान हैं, आईआरएस ऑफिसर हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आप CBI के पास भी जाइए और दिल्ली के मुख्यमंत्री 10 दिन के लिए दिल्ली का बजट तो संभालिए, कुछ तो काम करिए। खाली बैठे हुए आप 8 साल से, आपने कोई काम नहीं किया, कोई विभाग नहीं लिया, तो एक विभाग 8 दिन के लिए तो रख ही सकते हैं।
आपको बता दें, अब यूजर्स भी उन पर ट्रोल कर रहे हैं और Manish Sisodia को जवाब मांग रहे हैं। इधर BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने भी तंज कसा है, लिख रहे हैं कि बजट एक बहाना है, भ्रष्टाचार को छुपाना है, जांच में बाधा डालना है और जांच से भागना है। ये शहजाद पूनावाला ने तंज कसते हुए कहा, जांच में रोड़ा अटकाना है। ये शहजाद पूनावाला के बोल हैं, जो दिल्ली BJP के प्रवक्ता हैं, जो प्रवक्ता है भारतीय जनता पार्टी से।
This is a bahana. Investigation को influence करवाना has become the standard operating procedure of aam aadmi party, and therefore today Manish Sisodia, using a bahana, using an excuse that he is busy in the budget, has said that he will not go and adhere to the summons of the CBI. If there is nothing to hide, if you are innocent, Which the court has not said until now, which no agency has said until now. Your people are languishing in jail, cases have not been quashed. But if you are indeed innocent, Mr. Sisodia, why run away from the investigation? You must cooperate with the investigation. But from the very beginning, the Aam Aadmi Party has either played a victimhood card, has tried to divert the matter, has evaded all questions relating to the Sharab Ghotala, and now they are trying to come up with excuses. This shows that a mota corruption has taken place. Mr. Sisodia is kattar corrupt, but unfortunately, instead of answering the questions, now they are making excuses. Mr. Kejriwal says no corruption has taken place. Mr. Kejriwal, if Ghotala had not happened in the Sharab liquor policy, why did you scrap the new policy and get the old policy back? Why did your RTI say there's a 2,500 crore loss? In fact, now there is even proof that the entire Ghotala took place at the behest of Mr. Kejriwal, and therefore they are making excuses.
आपको बता दें कि कहा यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं Manish Sisodia का असली चेहरा अभी सामने आया है और CBI के पास कुछ ऐसे सबूत लगे हैं जिसके तहत ये तलब किया जा रहा है और Manish Sisodia डर से एक प्लान के तहत उन्होंने फिर से समय की अवधि मांग ली है। अब ये कहा जा रहा है कि arvind kejriwal जो संयोजक है, जो मुखिया है, वो कहीं ना कहीं एक मेगा प्लान तय करेंगे कि कैसे अपने मंत्री को बचाया जा सके। पहले भी उन्होंने Satyendar Jain को लेकर कहा था कि aam aadmi party भ्रष्ट पार्टी नहीं है, इल्जाम लगाए जाते हैं। शहजाद पूनावाला प्रवक्ता BJP के, उन्होंने ये भी कहा कि मासूम चेहरा दिखाते हैं ये लोग, लेकिन अंदर से कुछ और है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरीके से एक गेम खेल रही है aam aadmi party की सरकार, यानी कि एक जो उनके ऊपर आरोप लगे हैं उसको छुपाने के लिए aam aadmi party एक प्लान कर रही है, अपने आप को मासूम दिखाती है। जहां पर अब यूजर्स ने ये लिखा है कि यही Manish Sisodia हैं जो लिखते हैं कि मुझे डर नहीं लगता। आपको अब मैं एक एक करके कमेंट पढ़ के बताती हूं कि किस तरीके से CBI के तलब करने के बाद Manish Sisodia ने बचने का पूरा प्लान बना लिया है और कहा यह जा रहा है कि Manish Sisodia जेल जा सकते हैं। जहां पर यूजर लिखते हैं कि हमेशा पकड़कर जेल में डाले जाने का खौफ किसी शरीफ को होता है क्या? एक यूजर ने लिखा कि जब आपने कुछ किया नहीं तो गिरफ्तार होने का डर क्यों? आज हरीश खुराना दिल्ली BJP के प्रवक्ता, उन्होंने भी कहा था कि ये डर है और इनके बॉडी लैंग्वेज से ही पता चल रहा है कि इन्हें घबराहट हो रही है। इसके साथ आपको बता दें कि दूसरे यूजर ने लिखा, पिछले साल गिरफ्तार होने को तैयार बैठे थे, मुझे समझ नहीं आता कि एजेंसियां गिरफ्तार क्यों नहीं करती हैं। इसके साथ कई तरह की तमाम यूजर्स जो है वो कमेंट कर रहे हैं, Manish Sisodia की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं कि ऐसे लोग गिरफ्तार होने चाहिए जहां पर कहीं ना कहीं ये उदाहरण पेश किया जा सके कि भ्रष्टाचार आम जनता नहीं बर्दाश्त करेगी। तो कहीं ना कहीं बजट एक बहाना है, भ्रष्टाचार को छिपाना है। ये बात दिल्ली के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने किया है, BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं वो। इसके साथ आपको बता दें कि जिस तरीके से CBI की लटकी तलवार, ऐसा कह सकते हैं कि CBI की तलवार उनके ऊपर लटक चुकी है, क्योंकि कहीं ना कहीं जिस तरीके से यह फर्जीवाड़ा हुआ, विजय नायर का नाम आया विधायक, और इसके साथ ही ये बात सामने आई कि जिस तरीके से भ्रष्टाचार के आरोप में Manish Sisodia लिप्त थे, आने वाले समय में CBI और कई गंभीर खुलासे कर सकती है, क्योंकि आरोप इतना बड़ा है। कैसे जिस तरीके से अलका लांबा ने ट्वीट करके कहा कि कहीं ना कहीं पीठ पीछे कुछ और, शिक्षा कुछ और, और उसके पीछे शराब बेच रहे थे aam aadmi party के लोग। तो जरा समझिए कि ये मुद्दा कितना ज्यादा गंभीर है। CBI एक बार फिर से एक्शन मोड में आ गई है और कहा जा रहा है ED की भी ताबड़तोड़ कार्रवाई चली हुई है, जहां पर अब देखने वाली बात होगी किस तरीके से अब अपने नेता को केजरीवाल छिपाते हैं। अब आपको बताते हैं कि Twitter पर क्या चल रहा है। Twitter पर सोशल मीडिया के जरिए लोग अपनी नाराजगी जता रहे हैं। कहा जा रहा है कि इतना ज्यादा डर CBI से, जहां पर Manish Sisodia ने आज कहा कि मैं CBI का पूरा सहयोग करता हूं, हमेशा से ही मैंने CBI को पूरा सहयोग दिया है, मुझे डर नहीं है और मेरी गिरफ्तारी भारतीय जनता पार्टी करवाना चाह रही है, मतलब कि गिरफ्तारी करवाना चाह रही है। CBI केंद्र सरकार के कहने पर काम करती है। ये एक पत्रकार से बातचीत करते हुए Manish Sisodia ने तंज कसा है BJP पर, जहां पर BJP ये कह रही है कि अगर आप पाक साफ हैं तो आपको डर कैसा। तो तमाम तरीके की बात आ रही है कि Manish Sisodia गिरफ्तारी से बचना चाहते हैं और कहा यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ पुख्ता सबूत हैं जिसके तहत ये बड़ी कार्रवाई CBI करने जा रही है। और जिस तरीके से उन्होंने बजट सत्र तक का इंतजार करने के लिए कहा है, देखने वाली बात होगी CBI इस पर अगला क्या अपना रुख रखती है। फिलहाल आप अलका लांबा के ट्वीट को किस तरीके से देखते हैं कि शिक्षा के पीछे शराब बेचना ये दिल्ली के aam aadmi party का काम है, और भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कहा है कि जांच में रोड़ा बनना है, इसी वजह से CBI से टाइम मांगा गया है। तो बहुत शुक्रिया आपका, जो भी राय हो कमेंट सेक्शन में बताइए।